दो महीने पहले हिमाचल प्रदेश में PGT की एक पद निकले थे, पोस्ट निगली थी, जिसको लेकर के मैंने एक वीडियो भी बनाये था, इस चैनल पर, जिसको भी आप देख रहे हैं, TGT PGT टेस्ट बुक चैनल है, हिमाचल प्रदेश बरती PGT बरती नोटिफिकेशन जिसका जो इहमाचल प्रदेश का तव से क्या आई था, केवल बरती आई थी, इतने पदों पर भरती होगी, लेकिन आज इसका क्या दे दिया, उन्होंने ओफिसल स्लेवस दे दिया है, यह उस समय का नोटिफिकेशन है, जब यह बरती आई थी, मेरे पास रखा है, प्रेस 80 post of lectureal जो है, उनके लिए अब यहां पे इसके बारे हम पूरा स्लेवस के बारे हम दे रखा है, इसको मैंने पूरा का पूरा पड़ ली आ है, मैं आपको इसको संच्छिपत में बता रहा हूँ कि कहानी है क्या, तो कहानी यह संच्छिप्त में इसको समझे है, यहां पर वह होगा paper one अमारा इसमें qualifying nature का होगा के वल 35% अंक आपको उसमें लाना अनिवार रहे लेकिन यदी 35% अंक नहीं आए तो आपका paper two की copy check नहीं होगी अचा paper one जो qualifying paper है उसमें 50 question है और एक गंटे का समय होगा कितना एक गंटे का समय होगा 50 question है आपके इसमें दूसरा अगर बात करेंगे जो paper two है जो subject related है जिस पर merit बनेगी उसके 100 सवाल आप से पूछे जाएंगे और 2 गंटे का समय होगा और 100 सवाल भी पूछे जाएंगे कुछ इस तरीके से 80 सवाल तो आपके subject क्योंगे 80 सवाल आपके subject क्योंगे और 20 सवाल आपके जो आपने degree की है बियर जो आपने किया है उससे आपके सवाल पूछे जाएंगे किलियर है तो एक्जाम पैटन आपका यह हो गया PGT है जो subject की आपको तैयारी करनी है क्या अनुपम भाई negative marking है जी हां 0.25 की इसमें negative marking है और OMR based क्या होगा पेपर होगा इसमें offline mode पर पेपर होगा बस यह इसकी संच्पसी जानकारी है यहां पर अच्छा अब इसमें जो जो subject उन्होंने दिये थे जैसे लेक्षर इंग्लिस लेक्षर हिंदी लेक्षर हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस economics mathematics physics chemistry biology और commerce इतने पदों पर बेकंसी निकाली थी तो उतनी पदों पर इनका क्या दे रहा है यहां पर याद रखना ओफीशल स्लेवर्स भी दिया हुआ है नीचे लिखा है प्लीज क्लिक on the concerned subject given below English हिंदी हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस economics mathematics physics chemistry biology commerce इन पर निकला हुआ है जैसे अगर मैं हिस्ट्री पर क्लिक कर दूँ तो हिस्ट्री का जब खुल की आ जाएगा तो यहां पर लिखाए syllabus for objective type subject aptitude test set जो लिखा होता है SAT मतलब उसका subject का objective type question होंगे और इसमें लिखा है कि दो गंटे का समय होगा part 1 subject का हुआ 80 नमर का syllabus आप अपना पढ़ लेना जो जो टॉपिक है 80 नमर के और जो part second होगा याद रखना पार्ट second है आपका beard portions का जिसमें 20 नमर का आपका beard से लेटेर चीज़ें आपकी पूछी जा रहे है प्रॉपर तरीके से तो यह आपका इसका official syllabus है हर यहां महिमाचा पदेश का paper 1 paper 2 paper 1 common paper 2 आपका subject paper 2 100 नमर का paper 1 50 नमर का 50 नमर के लिए गंटे paper 2 100 नमर के लिए 2 गंटे negative marking आपको इसी चैनल पर मिलती है और वीडियो के नीचे comment करके दूर बताना जानकारी कैसे लेगी सबसे पहले सबसे सटीक जानकारी लिए के लिए इस चैनल को भी subscribe करें और like करें